वातावरण किसे कहते हैं? पृथ्वी के चारों ओर हवा का जो आवरण है उसे वातावरण कहते हैं। हमारे चारों ओर जो हवा होती है वो हम पर और पृथ्वी पर दोनों पर दबाव निर्माण करती है। पृथ्वी पर हवा जो दबाव निर्माण करती है उसे वातावरणीय दबाव कहते हैं। यदि हम एक मीटर लंबाई का चतुष्कोणी कार्डबोर्ड समुद्र तल के पास ले जाएँ तो हवा उस पर एक लाख एक हजार चार सौ न्यूटन बल डालती है। दूसरे शब्दों में समुद्र तल पर वातावरणीय दबाव एक लाख एक हजार चार सौ प्रति चौरस मीटर इतना होता है। वातावरणीय दबाव को नापने के लिए बैरोमीटर इस उपकरण का उपयोग किया जाता है। क्या आप बता सकते हैं कि यदि हम समुद्र तल से ऊपर की ओर जाएँ तो दबाव का क्या होगा? जैसे जैसे हम ऊंचाई पर चढ़ते जाते हैं हवा विरल हो जाती है, या दूसरे शब्दों में उसका घनत्व कम होता जाता है। इसका कारण होता है हवा की परतें कम होती जाती है। इसी कारण जैसे जैसे हम ऊंचाई पर चढ़ते जाते हैं वातावरणीय दबाव कम हो जाता है। चलिए अब हम एक प्रयोग करते हैं। एक उबला हुआ अंडा लीजिए, बड़े मुंह वाले कांच की बोतल लीजिए। बोतल का मुंह इतना ही बड़ा चाहिए कि अंडा बोतल में ना गिरे। अंडे के छिलके निकालकर उसे बोतल के मुंह पर रखिए। अब निरीक्षण कीजिए, क्या अंडा बोतल में झट से गिरा? नहीं। अभी एक माचिस और कागज की पट्टी लीजिए। अब कागज की पट्टी को माचिस से जलाइए और उसे बोतल में डालिए और अब झट से अंडा बोतल के मुंह पर रखिए। अब निरीक्षण कीजिए, हमने देखा कि जैसे ही कागज की पट्टी का जलना बंद हुआ वैसे ही अंडा बोतल में गिरा। आपके विचार में ऐसा क्यों हुआ होगा? जलती हुई कागज की पट्टी बोतल में जो हवा होती है उसे गर्म कर देती है। गर्म हवा का प्रसरण होता है। जब वो गर्म हवा बोतल से बाहर आती है, ये हवा बाहर आते समय अंदर की हवा को ऊपर की ओर ढकेलती है। कुछ समय बाद हवा ठंडी हो जाती है। हवा का ठंडा होना हवा का संकुचन करता है, जिसके कारण बोतल के अंदर एक आंशिक निर्वात निर्माण होता है, जिसके कारण बोतल के अंदर हवा का दबाव कम हो जाता है। अब बोतल के अंदर जो हवा का दबाव है वो बोतल के बाहर के हवा के दबाव से कम है। बाहरी हवा अंडे को बोतल के भीतर धकेलती है। अब बाहर और भीतर का हवा का दबाव समान हो जाता है। क्या हम हवा के दबाव का अनुभव करते हैं? हाँ जरूर। फिर हमें महसूस क्यों नहीं होता?
हवा के इस दबाव को द्रव के दबाव अर्थात रक्त के दबाव के द्वारा संतुलित किया जाता है। इसी कारण हमें दबाव महसूस नहीं होता है। आपने ये सुना होगा कि कुछ लोग जब ऊंचे पर्वतों पर चढ़ते हैं या ऊंचाई पर जाते हैं तब उनके नाक से कभी-कभी खून निकल आता है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों होता है? ऊंचे पर्वत पर हवा विरल होकर वातावरण का दबाव कम हो जाता है, लेकिन कुछ लोगों का रक्तचाप अर्थात रक्त का दबाव बाह्य हवा के दबाव के साथ तालमेल नहीं बिठा पाता। बाह्य वातावरणीय दबाव के साथ शरीर के दबाव को संतुलित करने के लिए ही नाक से खून निकलता है। वातावरण का दबाव एक बिंदु पर सभी ओर से समान रहता है। अभी हम पहले प्रयोग में थोड़ा बदलाव करेंगे। उबाला हुआ लेकिन छिलका निकाला हुआ अंडा रखेंगे। उस पर माचिस की दो दिया सलाई रखेंगे और उन्हें चिपका कर रखेंगे। इस बात का ध्यान रखें कि हमें उस पर उल्टी बोतल रखनी है। बोतल के संतुलन पर ध्यान दें। अब दिया सलाइयां जलाएं और बोतल को अंडे पर उल्टा करके रखें ताकि बोतल के अंदर जलती दिया सलाइयां रह सके। क्या अब अंडा बोतल में खींचा जा रहा है? जी हाँ, अंडा बोतल में गया है। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि हवा का दबाव सभी दिशाओं में समान रहता है। क्या आपको मालूम है कि तूफानों की निर्मित दो जगहों के हवा के दबाव के फर्क के कारण होती है? ऐसे वक्त हवा ज्यादा दबाव से कम दबाव की ओर बहती है। यही परिस्थिति भारत में मानसून के बारिश के लिए जिम्मेदार होती है। सोचिए, क्या चांद पर वातावरणीय दबाव है? चांद पर हवा बहुत कम है, इस कारण चांद पर वातावरणीय दबाव कम होता है। चांद पर वातावरण का घनत्व पृथ्वी के वातावरण से सबसे बाह्य स्तर जितना विरल रहता है। इसी भाग पर अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन अपनी परिक्रमा करते हैं। चांद का वातावरणीय दबाव ये पृथ्वी के वैक्यूम अर्थात निर्वात के समान है। चांद का वातावरण ये helium, argon, neon, ammonia, methane, carbon dioxide आदि वायुओं से निर्मित है। सोडियम और पोटेशियम के अणु भी चांद के पृष्ठतल पर प्राप्त हुए हैं। सारांश, हमारे चारों ओर जो हवा होती है वो हम पर और पृथ्वी पर दोनों पर दबाव निर्माण करती है। पृथ्वी पर हवा जो दबाव निर्माण करती है उसे वातावरणीय दबाव कहते हैं। चांद का वातावरणीय दबाव ये पृथ्वी के वैक्यूम अर्थात निर्वात के समान है। पूछे हुए सवालों के जवाब दीजिए। क्या आप चांद पर माचिस की तीली जला सकेंगे?